Hello everyone, welcome back again बेटा। तो कहिए कैसे हो आप सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी Area and perimeter of rectangle and square से रिलेटेड एक और क्लास है। ध्यान से देखना बेटा, इसने क्या बोला, we have to find the area and perimeter of rectangle and square. अब इस पे आपको कितने टाइप के क्वेश्चन मिल सकते हैं वो आपने सीखना है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे perimeter के बारे में, ठीक है। perimeter होता क्या है? perimeter होता है जो भी आपको फिगर गिवन है सम ऑफ ऑल साइड्स, ठीक है। जो भी आपको फिगर गिवन है उनकी सारी साइड्स का sum, sum of all sides, ठीक है। सारी साइड्स की जो लेंथ गिवन है उनको क्या कर दो, प्लस। फॉर एग्जाम्पल ये फिगर आपको गिवन है, इस फिगर में ये भी फाइव, ये भी फाइव, ये फोर, ये फोर ऐसे दिया हुआ है। तो इसका perimeter क्या होगा बेटा, इन सबको क्या कर दूं, plus. Five plus five plus four plus four plus three, five plus five ten plus eight plus three, तो ten plus eleven it means twenty one centimetre. Clear? तो एक तो कॉन्सेप्ट हो गया perimeter होता क्या, perimeter होता है आउटर बाउंड्री। अब यहाँ पे देखो मैंने निकाला क्या, ये सिर्फ आउटर बाउंड्री, तो आउटर बाउंड्रीज को मैंने क्या कर दिया, प्लस कर दिया। This is called the perimeter. इसको क्या बोलते हैं बेटा, perimeter. अब क्वेश्चन आता है यहाँ पे जो दिया हुआ है perimeter of rectangle and square, ठीक है। क्या पूछ रहे हैं, perimeter रेक्टेंगल का कैसे निकालोगे और स्क्वायर का कैसे निकालोगे। अब यहाँ पे देखो रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी क्या कहती है, आप सबको पता है ना रेक्टेंगल होता क्या है। रेक्टेंगल क्या होता है बेटा, जिसकी अपोजिट साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है। ये फोर सेंटीमीटर है तो ये भी फोर सेंटीमीटर, ये फाइव सेंटीमीटर है तो ये फाइव सेंटीमीटर। ऐसी फिगर को क्या बोलते हैं, रेक्टेंगल। क्या बोलते हैं, रेक्टेंगल, जिसकी आमने सामने की यानी कि अपोजिट साइड्स जो होती है वो क्या होती है, इक्वल होती हैं। जो आमने सामने की भुजाएं होती हैं वो क्या होती है, बराबर होती हैं। क्लियर है? रेक्टेंगल में अगर perimeter का मेरे को फॉर्मूला फाइंड करना है तो मैं कैसे करूंगी, two into length plus breadth. Two into length की वैल्यू कितनी गिवन है, लेंथ देखो यहां से कितनी है, अगर मैं कंपेयर करूं तो दिस इज द लेंथ, ठीक है, ये लेंथ और ये, ठीक है। तो आप देखो यहां से एल की वैल्यू फोर प्लस फाइव कितनी आ गई यहां से, फोर प्लस फाइव नाइन और टू इंटू नाइन एटीन। एक तो क्वेश्चन वो आपको ऐसे देगा कि ये आपको लेंथ है दे रखी है, ये आपको ब्रेड्थ है और आपने क्या निकालना, perimeter of this rectangle. तो आपने डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देना two into length plus breadth. यहाँ पे जो जो value, this is length put कर दो, दिस इज ब्रेड्थ इसको पुट कर दो, तो four plus five nine, two into nine eighteen, कितना आ गया, एटीन सेंटीमीटर। दूसरा क्वेश्चन वो आपको किस टाइप से देगा, ध्यान से देखना। अब यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, स्क्वायर। क्या दे रखे है, स्क्वायर। वो क्वेश्चन देगा Side of square is 7 centimetre, then find perimeter of square. Perimeter of square, ठीक है। साइड की वैल्यू कितनी है? 7। हमें क्या निकालना है? Perimeter. तो आपने यहाँ से एक बात ध्यान रखनी है, perimeter of square is equal to 4 into side. 4 into side कितनी है बेटा? 7, तो इंटू 7 यानी कि 28 सेंटीमीटर आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो ये थे दो टाइप के क्वेश्चन। अब तीसरा क्वेश्चन वो कैसे पूछेगा? अब वो आपसे पूछेगा, ध्यान से देखना, it is clear to everyone. मैं लास्ट में आपको कुछ क्वेश्चंस दूंगी, उन क्वेश्चन के आंसर आपने मेरे को क्या करने, कमेंट बॉक्स में लिख के देने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो आपको दिया हुआ है, अब दे रखा है perimeter. Perimeter of square is 44 centimetre, then find length of side, length of one side, ठीक है। तो कैसे निकालोगे? Perimeter स्क्वायर का क्या होता है? 4 इंटू साइड, ठीक है। और इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है? 44 सेंटीमीटर। ये मल्टीप्लाई में वहां जाके डिवाइड में, तो साइड की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 44 बाय 4 यानी कि 11 सेंटीमीटर। तो यहां से फॉर्मूला बना, साइड की वैल्यू अगर निकालें तो क्या आ जाएगा? Perimeter बाय 4, क्या आ जाएगा? Perimeter बाय 4। क्लियर? अगले क्वेश्चन पे आओ। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखना बेटा। लास्ट में क्वेश्चंस दूंगी, उनके आंसर आपने मेरे को सोल्व करके और जो यूट्यूब पे मैं आपको डाल रही हूँ कमेंट में आपने मेरे को लिख के देने हैं, ध्यान से देखना बेटा। अब आपको क्या दे रखा है? Perimeter of rectangle is equal to 168 centimeter and length of rectangle is given to be 53 centimeter. हमने क्या निकालनी है? ब्रेड्थ। तो इसके लिए भी एक फॉर्मूला याद रख लो, लेंथ निकालनी है तो लेंथ लिख दोगे, ब्रेड्थ निकालनी है तो ब्रेड्थ। फॉर्मूला क्या है? यहाँ पे ब्रेड्थ निकालनी है तो फॉर्मूला ब्रेड्थ के लिए लिख रही हूँ, क्या आ जाएगा? Perimeter बाय 2 और माइनस लेंथ, ये आपका फॉर्मूला है, ठीक है। तो यहां से perimeter कितना है? 168, और उसको किससे डिवाइड कर दूं? 2 से, और माइनस कर दूं लेंथ, लेंथ कितनी है? 53। अगर यहाँ पे लेंथ निकालनी है, यहाँ ब्रेड्थ गिवन है तो उल्टा हो जाएगा, यहाँ लेंथ आ जाएगी, यहाँ ब्रेड्थ आ जाएगी, फॉर्मूला सेम रहेगा, ठीक है। 2 एट ज़ा एंड 2 फोर ज़ा, तो कितना आ गया? 84 माइनस 53, तो 4 में से 3 गया 1, 8 में से 5 गया 3, तो 31 सेंटीमीटर आपका क्या आ गया आंसर।
क्लियर? सबको समझ आ गया होगा, ठीक है। पहले टाइप का क्वेश्चन मैं ऑलरेडी आपको करा चुकी हूँ। तो बेसिकली आपके पास चार टाइप के क्वेश्चन है। अब मैं आपको क्वेश्चन लिख के दे रही हूँ, आपने उनके आंसर मेरे को क्या करने हैं, कमेंट बॉक्स में आंसर आपने सिर्फ लिख के देने हैं। पहला क्वेश्चन क्या है देखो, पहला क्वेश्चन है if perimeter of square is 11 centimetre then find side of the square. First question and second question, दो ही क्वेश्चन मैं आप लोगों को दे रही हूँ, ध्यान से देखना, ठीक है। perimeter यहाँ पे लिख लेना, perimeter आपको दिया हुआ है 52 सेंटीमीटर, सॉरी, ठीक है। अब अब अगला क्वेश्चन आपके पास क्या रहेगा, if perimeter of rectangle is 40 या 54 centimetre and length is equal to, length is 12 centimeter, then find breadth of rectangle. Clear है सबको? ठीक है, तो बेटा ये थी आपकी आज की video. I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.